जीवान आपके उपर क्या पहेंकता है, वो हमेशा आप नहीं चुन सकते. आप उससे क्या बनाते हैं, वो पूरी तरह आपका चुनाव है. फिलहाल हमें यही चुनाव करने की जरूरत है. तो अभी, बहुत सारे लोगों के साथ ये हुआ है, कि जब वो काम पर जा रहे थे, तो वो हर दिन तनाव पून और चिड़ चिड़े रहते थे. और उन्होंने हमेशा बताया कि ये काम की वज़े से, काम इतना ज्यादा है, बॉस कितना घिनोना है, ट्रैफिक कितना खराब है, हमने वो सभी बेकार चीज़ें आपसे दूर करती हैं, अब बस आपका प्यारा घर है. अब लोग कह रहे हैं, हम बाहर निकलना चाहते हैं, हम यहाँ और नहीं रह सकते हैं, बस बैठकर हर चीज़ की शिकायत मत कीजिए, ठीक है? अगर आप इन तीन हफ़तों की शिकायत कर रहे हैं, तो अगले तीन साल आपको बिना वीकेंड के काम करना चाहिए, क्योंकि ऐसा लग रहा है, आपको अपना काम बहुत पसंद है, कि बिना रुकेंड आपको काम करना चाहिए, या तो ये या वो, दोनों से आप दुखी हैं, तो क्या करें? आप अपने काम से पीडित नहीं है, आप ब्रेक से पीडित नहीं है, आप अपने मन की प्रकृती को भोगत रहे हैं, अब इसे ठीक करने का समय है, आप जिससे पीडित हैं, वो सिर्फ आपका मानसेक नाटक है, आपका नाटक, और आपको सिर्फ ये महसूस करना है, कि आप आपका नाटक बहुत बुरी तरह से निर्देशित नाटक है। चैकर रिवर्देशक बनना है। ताकि आपका नाटक आपके तरीके से चले। commencé जाहिए कुछित्स, पेशाखा Israith As The तसले तकि आपका्वेशाःता कि कि आपके स shapले सी प्राक्वेशोग शत्व ,कि हम सтесьबंदा जन जबर्दस्त बदलावाया है अगर अभी आप वो चीज सोच सकते हैं जो आप चाहते हैं ना कि आदतों से मजबूर होकर कोई और चीज तो आप स्वभाव से ही आनंदित होंगे अगर अभी आप अपनी भावनाओं को मधूर रख सकते हैं तो आपका घर कितना मधूर होगा Inner Engineering प्रक्रिया अपने आप में शरीर, मन, भावना और उर्जा को शामिल करती है हमें शरीर और उर्जा के साथ जो करना है वो हमें डारेक्ट करना होगा क्योंकि ये एक तरह का Transmission है ये कोई शिक्षा नहीं है अगर आप केवल अपने दिमाग और अपनी भावना में बदलाव लाते हैं तो अचानक आपका जीवन काफी हद तक बदल जाता है इसलिए Inner Engineering ऑनलाइन है क्योंकि नहीं है आपका जीवन काफी है